Welcome to the Pathshala. आज की क्लास में हम 10 बहुत ही ज़्यादा important profit and loss plus discount से क्वेश्चन करने वाले हैं। और आज के जो क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में आ जाए तो आप लैंग्वेज में उलझ के 3-4 मिनट ले लेते हो और ट्रिक्स आपसे नहीं लगता है। तो आज का जो लेक्चर है वो Profit & LOSS के मेंस का जो है थर्ड लेक्चर है। तो चलिए बगैर देर करे हुए क्वेश्चन देखते हैं और उन पर ट्रिक अप्लाई करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन ये है, ये क्वेश्चन स्टूडेंट ने भेजा था, उसे ट्रिक्स नहीं लग रहा था, उसने रिक्वेस्ट किया हुआ था कि सर इस पर ट्रिक्स लगा के बताइए। इस वजह से यहाँ पे हिंदी लैंग्वेज नहीं है, तो बाकी के क्वेश्चन में हिंदी लैंग्वेज है। तो चलिए इसको करते हैं। If a seller sells his good at 25% profit, if he purchase his goods for 900 less and sold for 900 more, he would have gained 5% more. Find the CP. अब इस क्वेश्चन का मतलब पहले मैं समझा दूं। सपोज करो किसी चीज का जो CP है वो आपका 100% है, जैसा कि हम मान के चलते हैं क्वेश्चन में बोला ये जा रहा है कि अगर कोई चीज 100% की है तो वो क्या किया जा रहा है, 25% एडिशनल बेनिफिट पे बेचा जा रहा है। अब क्या हो रहा है, बोला ये जा रहा है कि अगर 900 रुपये इसको ज्यादा में बेचो और साथ में 900 रुपये कम में खरीदो, जो आपने खरीदे था वो उस पर ना खरीदो, 900 रुपये कम में खरीदो तो आपको 5% एडिशनल बेनिफिट हो रहा है। तो ये सीपी की आपसे वैल्यू पूछ रही है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को कैसे अप्रोच देते हैं ये बहुत जरूरी होता है। तो आप लोग इसको ट्राई करके देखिए कि आपसे जो है ये क्वेश्चन कितनी देर में लगता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ इस क्वेश्चन को। देखिए इसमें ट्रिक क्या है, ट्रिक सिंपल से ये है, आपको थोड़ा सा लॉजिक लगाना है। देखिए 5% का एडिशनल बेनिफिट हो रहा है, तो ये जो 5% है इसके अंदर क्या क्या आएगा, बस आपको इतना सोचना है। देखो 900 रुपये एक्स्ट्रा में तो आप ज्यादा बेच रहे हो, तो सीधे सीधे 5% में ये 900 रुपये तो होगा, ये इसका तो सीधा सीधा कंट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि ये 900 रुपये आप ज्यादा बेच रहे हो, तो इस ज्यादा बेचने की वजह से 5% जो आपका एडिशनल बेनिफिट है उसमें कंट्रीब्यूशन तो होगा। साथ में ये जो 900 रुपए में कम में खरीद के लेके आए इसका भी कंट्रीब्यूशन होगा। इसका कितना कंट्रीब्यूशन होगा, ये 900 रुपए कम में खरीद के लेके आए हो और टोटल प्रॉफिट कितना हो जा रहा है, 25 प्लस 5 130%। तो आपका सीपी ये हो गया और बोला जा रहा है कि 5% एडिशनल बेनिफिट हो रहा है, तो 5% एडिशनल बेनिफिट इस पे नहीं हो रहा है, किस पे हो रहा है, इस पे हो रहा है। तो जो इसके पहले का प्राइस था वो प्राइस तो फिक्स है, उस पे तो जो हो रहा था हो रहा था, लेकिन ये 900 रुपए कम लेके आए हो, इसकी वजह से जो प्रॉफिट हुआ है वो प्रॉफिट इस 5% के अंतर्गत आएगा। तो ये जो निकालेंगे हम इसमें ऐड करेंगे 900 का 130%, इसका 130% अपॉन 100, ये करके निकालेंगे 130%, यही आपका 5% होगा। और ये 5% किसका हम निकाल रहे हैं, इस वाले सीपी का। तो यहां पे हम इसको कैलकुलेट करेंगे 900 और आप इसको कट करोगे 13 नवैया 117, 1170 प्लस 900, तो आपकी जो टोटल वैल्यू होगी ये हो जाएगी 11 11 9 20 70, ये 5% की वैल्यू हो गई आपकी। अब आपको क्या निकालना है, 100% की वैल्यू। तो 100% की वैल्यू जैसे ही आप निकालोगे तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी 2070 इंटू 100 अपॉन 5, 5 से डिवाइड करोगे आ जाएगा 20, मतलब इसका 2 गुना निकालना है आपको, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका 0 0 14 1 4 41400, इतना क्या आ जाएगा आपका रुपीज आ जाएगा। ये उसका क्या रहा होगा, सीपी रहा होगा। तो क्वेश्चन समझ में आया आपको? ये जो एडिशनल बेनिफिट आ रहा था 5% का, उसमें इस 900 रुपए का जो एक्स्ट्रा बेच रहे थे उसका कंट्रीब्यूशन है, साथ में जो 900 रुपए कम लेके आ रहे थे उसका कंट्रीब्यूशन है। उसका कंट्रीब्यूशन कितना होगा, उसकी वजह से अब 30%, 25% तो पहले बेनिफिट हो रहा है, 5% एडिशनल हुआ तो 30% टोटल, तो इसका 130% इसमें कंट्रीब्यूशन रहा होगा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को लगाएंगे। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है। In a shop shirts are usually sold at 40% above the cost price. During a sale the shopkeeper offers a discount of 10% of the usual selling price. If he manage to sell 216 shirts for rupees 13,608 then his cost price per shirt is. एक दुकानदार ने साधारणतया किसी वस्तु को उसके क्रय मूल्य से 40% अधिक अंकित करके बेचा जाता है। एक सेल के दौरान दुकानदार ने विक्रय मूल्य पर 10% की छूट देता है। यदि वह 216 कमीजों को 13,608 में बेच देता है तो प्रत्येक कमीज का क्रय मूल्य बताइए। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। एक कमीज की बात हो रही है तो पहले आप क्या कीजिए, जो है यहाँ पे क्या दिया है, 216 कमीजों को इतने में बेचता है, तो सेलिंग प्राइस जो है 216 का आपको पता है कितना है, ये 13,608। तो एक का अगर आप निकाल लो, अगर एक का एसपी निकाल लो तो 13,608 में आप 216 से डिवाइड कर दो। अब यह है कि अगर आपका कैलकुलेशन थोड़ा सा फास्ट है तो इसको फटाफट डिवाइड कर लोगे। चलिए डिवाइड कर लेते हैं। 4 पंचे 20, 4 चौका 16, 4 3 12, 4 चौका 16, 4 दूना 8, और फिर 9 से 9 6 54, फिर 9 त्रिक 27 और 9 7 63, 9 8 72, फिर 6 से डायरेक्ट 6 6 36, 63 रुपीज़ आ जाएगा। एक का कितना हो गया, 63 रुपीज़ आ रहा है। अब क्या कहा जा रहा है कि एक दुकान में साधारणतः किसी वस्तु को उसके क्रय मूल्य से 40% अधिक अंकित किया जा रहा है। मतलब अगर आपका जो है सीपी जो है 100% है तो उसको 140% पे उसकी एमआरपी फिक्स की जा रही है। अब बोला जा रहा है कि एक सेल के दौरान दुकानदार ने विक्रय मूल्य पर 10% की छूट देता है। अगर इस पर 10% की छूट देगा तो इसमें 14 घटा दो, 14 जैसे ही घटाओगे आ जाएगा 126। समझ में आई बात, 126 आ जाएगी। तो 126% पे बेचा जा रहा है, मतलब सेलिंग प्राइस ये है। तो सेलिंग प्राइस आप यहाँ से निकाले योग का, ये 126% है, तो आपको 100% की वैल्यू चाहिए, कॉस्ट प्राइस चाहिए, तो कैसे निकाल दोगे, 63 अपॉन 126 इंटू 100, तो 63 2 और ये 5, तो कितना आ गया एक शर्ट का कॉस्ट, 50 रुपीज आ गई। तो ये आपका सीपी 50 रुपीज हो जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A shopkeeper gains 56 on a toy after allowing 23% discount on its mark price. If his gain is 10% then the mark price of the toy is। क्या बोला जा रहा है? A shopkeeper gains 56 on a toy after allowing 23% discount on its mark price. If his gain is 10% then mark price of the toy is। एक दुकानदार किसी खिलौने के अंकित मूल्य पर 23% की छूट देने पर 56 रुपए का लाभ प्राप्त करता है। यदि लाभ 10% है तो खिलौने का अंकित मूल्य क्या है? एमआरपी बतानी है। क्या बतानी है? एमआरपी बतानी है। कितने परसेंट का डिस्काउंट है? 23% का डिस्काउंट है। और क्या होता है? 56 रुपए का लाभ प्राप्त करता है यदि लाभ 10% है तो 10% की वैल्यू सीधा सीधा दे रखी है 56, और आपका क्या हो जाएगा? 100% की वैल्यू अगर निकाल ले तो 100% की वैल्यू हो जाएगी 560। और अगर सेलिंग प्राइस निकाले, क्यों आपको लाभ भी पता है, कॉस्ट प्राइस भी पता चल गया, तो अगर सेलिंग प्राइस निकालोगे तो इसमें जोड़ दोगे, तो जैसे इसमें 56 जोड़ोगे तो 6 6 5 11 और 6 616 आपका क्या हो जाएगा? सेलिंग प्राइस हो जाएगा। और क्या कहा जा रहा है कि 23% की छूट दे रहा है, क्या है मतलब 77% पे सेल कर रहा है, तो 77% is equal to 616 हो गया। तो आपको फिर से क्या चाहिए? 100%। ये एमआरपी के लिए है, एमआरपी 100% इस हिसाब से होगी, तो 616 अपॉन 77 इंटू 100, 11 7 77 और 11 5 55, 11 छक्का 7 8 56, और यहाँ पे क्या आ जाएगा? 800 रुपीज़। तो ये क्वेश्चन में बी पार्ट होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, A shopkeeper lists the price of an article as rupees 500, but he gives a certain discount which allows the buyer to pay rupees 500 for the article including 10% sales tax. The rate of discount is। एक दुकानदार किसी वस्तु का मूल्य 500 रुपये नियत करता है, परंतु वह एक निश्चित छूट देने के बाद 500 रुपये में खरीदता है, जिसमें 10% बिक्री कर शामिल है। छूट की प्रतिशत दर कितनी है? अब इस क्वेश्चन में लैंग्वेज में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। पहले लैंग्वेज समझ लीजिए कि देखिए कोई बंदा है 500 रुपये एमआरपी फिक्स करता है, इस पे कुछ छूट देता है, खरीदने वाला जो बंदा है वो 500 रुपए में इसको खरीदता है, मतलब सेलिंग प्राइस 500 बंदे को पड़ी, लेकिन इसमें क्या है? 10% सेल्स टैक्स है। 10% क्या है? सेल्स टैक्स है। तो जो एक्चुअल सेल प्राइस पड़ा होगा बगैर जो है सेल्स टैक्स के, उसका और एमआरपी का रेशियो पूछ रहा है, तो इसको कैसे कैलकुलेट करोगे? इसको ऐसे कैलकुलेट करते हो कि 10% सेल्स टैक्स अगर ऐड है तो सपोज करो कि जो भी सेलिंग प्राइस है, जो एग्जैक्ट बगैर सेल्स टैक्स के होना चाहिए था, उसमें 10% जो है सेल्स टैक्स लगाया जाएगा, फिर उसको जोड़ दिया जाएगा, जोड़ने के बाद जो प्राइस आएगी वो 500 रुपए है। तो 110% की जो वैल्यू है वो 500 है, तो आपको निकालना है क्या है? 100% की वैल्यू। ये जो 100% की वैल्यू होगी ये एग्जैक्ट छूट देने के बाद जो बंदा था उसकी सेलिंग प्राइस रही होगी, सेल टैक्स को अगर हटा दे तो 500 बटा 110 इंटू 100, तो ये आप कट कर दोगे, सॉरी एक कटेगा, एक कट जाएगा, उसके बाद ये आ जाएगा आपका 5000, 5000 अपॉन 11, ये क्या हो जाएगा, एसपी आ जाएगा, सेल्स टैक्स के बगैर एसपी आ जाएगा। और आपका एमआरपी कितना है, एमआरपी है आपका 500। तो अब इसको जो है इसको घटाओगे, फिर डिवाइड करके जो है मल्टीप्लाई करोगे और फिर डिस्काउंट निकालोगे तो थोड़ा सा लेट हो जाएगा। तो डिस्काउंट निकालने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एमआरपी और एसपी में रेशियो चाहिए, तो यहीं से रेशियो निकाल लो। 500 और 5000 बटा 11 में रेशियो निकालोगे तो ये 2 0 से 2 0 कट जाएगा और 5 इकाई 5 और 5 10, तो ये अगर 11 से मल्टीप्लाई करोगे तो 10 11 का 11 10 का रेशियो आ जाएगा। अगर एमआरपी 11 है तो उसको सेल कितने में कर रहा है, 10 में, तो ये सेलिंग प्राइस का रेशियो आ गया। अब डिस्काउंट निकालना होगा तो कैसे निकालोगे, 1, क्योंकि इनके बीच का डिफरेंस ये है, डिफरेंस अपॉन एमआरपी होता है, डिफरेंस अपॉन 11 इंटू 100, ये निकालोगे तो आपका आ जाएगा 9 सही 1/11%, ये आपका सी ऑप्शन है। तो इस तरीके के क्वेश्चन को इस तरीके से अप्रोच देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है, Rahim bought a TV with 20% discount on list price. Had he bought it with 25% discount, he would have saved 500 rupees. At what price did he buy the TV? Rahim एक टीवी इसके सूची मूल्य पर 20% की छूट के साथ खरीदता है। यदि उसने 25% छूट के साथ खरीदा होता तो उसे 500 रुपए की बचत होती। तो उसने किस मूल्य पर टीवी खरीदा था? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भाई देखो, अगर हम बोले एमआरपी हमारी 100% थी तो वो क्या करता, वो 20% छूट पे लेके आया, उसने खरीदा, और कहा जा रहा है कि अगर ये 25% छूट पे खरीदता तो उसे 500 रुपए की और बचत हो जाती। तो मतलब ये जो 5% की वैल्यू है यही क्या है, यही एडिशनल आपको 500 रुपए की बचत हो रही है जो 5% के बराबर। तो यहाँ से 100% की वैल्यू निकालोगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 1000, 1000 या 10,000 रुपये आ जाएगा। 100% की वैल्यू क्या आ जाएगी, 10,000 रुपये आ जाएगी। लेकिन पूछा क्या जा रहा है, पूछा जा रहा है आपका, एक मिनट, उसने किस मूल्य पर टीवी खरीदा था, तो पूछा जा रहा है कि आपका 80% का वैल्यू, 80% का वैल्यू कितना आ जाएगा, 80% का वैल्यू जो है आपका 8000 आ जाएगा। उसने 20% डिस्काउंट पे खरीदी थी ना ये चीज़, तो वो वैल्यू पूछा जा रहा है। तो इसमें यही कंफ्यूजन होता है कि हम यहाँ निकालते हैं और इसको गलती से टिक करके चले जाते हैं। तो 80% पूछ रहा है जो उसने पहले खरीदा था। यहाँ तो ये एजम्पशन किया है कि अगर 25% पे छूट में खरीदा होता तो 500 की बचत हुई होती, लेकिन जो क्वेश्चन का आंसर है जो बताना आपको, जो पूछा है वो ये पूछा है कि जो वो खरीदा था एग्जैक्ट 20% डिस्काउंट पे, वो वैल्यू बतानी है। तो वो आपकी क्या है, 8000 रुपए है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। After allowing a discount of 16%, there was still a gain of 5%, then the percentage of marked price over the cost price is। 16% की छूट देने के बाद भी 5% का लाभ होता है, तो अंकित मूल्य क्रय मूल्य से कितने प्रतिशत अधिक होगा? अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है। कंफ्यूजन क्या होता है, लैंग्वेज थोड़ी सी अटपटी है, अभी मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो समझ में आएगा। जैसे इस तरीके के क्वेश्चन में हम क्या लेते हैं, एमआरपी हम 100% ले लेते हैं। अब यहाँ पे 16% का छूट दे जा रहा है, इसका मतलब क्या है कि आप 84% पे बेच रहे हो, तो जो सेलिंग प्राइस है वो 84% एमआरपी का हो जाएगा। और बोला जा रहा है कि 5% का गेन हो रहा है सीपी पे, अगर 5% का गेन हो रहा है तो हम यूँ कह सकते हैं कि 105% जो सीपी का है वो 84% जो है एमआरपी का हो गया। यही आपकी सेलिंग प्राइस है, ये एसपी के बराबर है और ये वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे अगर आप 100% सीपी निकालो, 100% सीपी निकालो तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, 84/105 इंटू 100, ये आ जाएगा आपका एमआरपी का। अब जैसे ही एमआरपी का ये वैल्यू आएगा, क्योंकि सीपी और एमआरपी में ही आपको रिलेशन निकालना है, तो इसको कट करोगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा 7 1 7, 7 2 14, 7 1 7, 7 5 35, और यहाँ पे 5 से काटोगे 3, ये 2 0 3 4, तो ये 80% हो जाएगा एमआरपी का, 100% सीपी का। अगर सीपी और एसपी में अगर आप रेशियो निकालो तो ये हो जाएगा 4/5 का। तो अगर आपकी सीपी 4 है तो एसपी कितनी है, 5 है, तो मतलब कितना ज़्यादा है, 1 ज़्यादा है। अब ये देखना है कि किससे परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज निकालना है क्रय मूल्य से, ध्यान दीजिएगा क्रय मूल्य से, यहीं पे हम गलती करते हैं। तो अपॉन में क्या लोगे, 4 इंटू 100, तो आपकी वैल्यूज कितनी आ जाएगी, 25%। और अक्सर करके हम यहाँ पे गलती कर देते हैं, 80% निकाल लेते हैं, हमको लगता है कि 20% यहाँ कहीं पे भी होगा और क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं या फिर इसको छोड़ देते हैं। तो ये एक्चुअली यहाँ पे ये देखना पड़ेगा रेशियो किससे निकालना है, किससे परसेंटेज आपको निकालना है। इसके बाद question number next, A shopkeeper listed the price of goods at 30% above the cost price. He sells half of the stock at listed price, 1/4 of the stock at a discount of 15% and the remaining at 30% discount. His overall profit is. एक दुकानदार वस्तुओं का मूल्य लागत मूल्य से 30% अधिक अंकित करता है। वह आधे माल को सूची मूल्य पर बेच देता है, 1/4 माल को 15% की सूची पर बेच देता है और शेष को 30% की छूट के साथ बेच देता है। उसका कुल कितना लाभ हुआ? देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा कैलकुलेटिव है, लेकिन इसका कैलकुलेशन आसान बनाया जा सकता है। कैसे? सपोज कीजिए आप 100 आर्टिकल यहाँ पर रख लीजिए, ये आपको मानना पड़ेगा, अपने दिमाग के हिसाब से सोचना पड़ेगा, और सबकी कीमत 1 रुपये मान लीजिए। अब ऐसा क्यों किया? ऐसा इसलिए किया ताकि हमारा कैलकुलेशन आसान हो जाए। ये हमारा टोटल कॉस्ट प्राइस पता चल गया। अगर हमें ये पता चल जाए कि फाइनली कुल कितने में बिका, तो हम सीधे ही उसमें से 100 को घटा लेंगे और निकल आएगा हमारा परसेंटेज, क्योंकि 100 हमने पूरा का पूरा अपना प्राइस ही मान लिया है। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि 30% जो है एडिशनल लगा के वो क्या कर रहा है, लिस्ट कर रहा है। मतलब अगर बात करें सभी का तो 130 रुपए सभी का लिस्टेड मूल्य है। बोला जा रहा है कि आधा मतलब 50 को क्या कर रहा है, वो लिस्टेड प्राइस पे सेल कर रहा है। मतलब 130 रुपए जो 30% इंक्रीज किया तो 1.3 हो गया, तो 1.3 के हिसाब से 50 का कितना हो गया, 65 रुपया हो गया। तो 65 रुपए में 50 को तो बेच दे रहा है, लेकिन 1/4 को क्या, जो 25 बचा हुआ है, 25 को वो किस पे बेच रहा है, 25 को वो बेच रहा है 15% डिस्काउंट पे। मतलब 130 जो है टोटल वो या 1.3 कहे, ये हमारा एक का प्राइस बढ़ रहा है क्योंकि हम 30% इंक्रीज करके लिस्ट पे लगा रहे हैं। तो इसका क्या कर रहे हैं हम, छूट दे रहे हैं, छूट दे रहे हैं 15%, मतलब इसके 85% पे हम सेल कर रहे हैं। तो अगर आप मल्टीप्लाई करो 13 का 85 में तो 13 पट्टे 65, 13 अट्ठे 104, 6 110, ये हो जाएगा 110, 1.110। तो आप 25 को कितने पे बेच रहे हो, 1.105, इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आप दूसरा आ जाएगा, जोड़ोगे तो ये 75 का मिल जाएगा। बचे हुए 25 को किस पे बेच रहे हो, 1.3 के 30% छूट मतलब 70% पे बेच रहे हो, तो ये कितना आ जाएगा, 0.91 रुपीज में बेच रहे हो। तो 25 गुणे 0.91 करोगे तो ये टोटल पता चल जाएगा आपको कि कितने में आपने सारे के सारे 100 को बेच दिया। इसको कैलकुलेट करो, 65 और 25 का इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो ये कुछ आ जाएगा 27.625, और अगर 25 का 0.91 में मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा 22.75, और इन सभी को जोड़ोगे तो आपकी वैल्यूज आ जाएगी 115.375। तो यहाँ से आपको ये पता चल गया कि आपका 100 रुपये में खरीदे थे और कितने में बेच रहे हो, 115.375 में। तो आपको परसेंटेज कितना प्रॉफिट हो रहा है, 15.375% का बेनिफिट हो रहा है। अब आपके ऑप्शन में देखो 15 तो सब जगह है, बस आपको क्या देखना है 0.375 कहाँ पे बनता है। तो 0.375 3/8 होता है, क्या होता है, 3/8 होता है। तो आपका ए पार्ट जो होगा वो करेक्ट होगा। ये कैलकुलेशन मैंने थोड़ा सा ऐसे ही कर लिया, आप लोग अपने हिसाब से कैलकुलेशन कर लीजिएगा, इसमें थोड़ा सा समय लगेगा। तो ये सबसे लीस्ट पॉसिबल वे है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, सबसे कम समय इसी तरीके से लेगा, अदरवाइज किसी और तरीके से इसको सॉल्व करोगे तो समय आपका थोड़ा सा ज्यादा लग जाएगा। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। A person paid 17,000 for a motor car after a single discount of 15%. If he is given successive discount of 5% and 10%, then how much he would pay? अब ये बोला जा रहा है क्या कि 17,000 पे किया है जब वो सिंगल डिस्काउंट 15% दिया है, तो मतलब अगर बात किया जाए कि उसका प्राइस कितना रहा होगा, तो ये है आपका 85% की वैल्यू दे रखी है 17,000। तो जो एमआरपी रही होगी, एमआरपी हमें निकालनी है, तो एमआरपी पहले निकाल लेते हैं। एमआरपी कितनी हो जाएगी इसका 100%, तो 17 25 85, सीधे सीधे काट लो और फिर 5 दूनी, तो ये हो जाएगा आपका 20,000 रहा होगा। कितना, 20,000 रुपये उसकी एमआरपी रही होगी। अब बोला जा रहा है कि if he is given successive discount of 5% 10% then how much he would pay, उसे कितना पे करना पड़ता। 5% और 10% का डिस्काउंट किसके बराबर होता है, एक तो आपको ये निकालना चाहिए, या तो इसको इस तरीके से कर सकते हो सीधे सीधे, 5% का मतलब हो गया 95, 95 के बाद फिर 10 मतलब 9.5 इसमें घटा दो, 9.5 घटाओगे तो ये जाएगा 5, और ये यहाँ से निकालोगे 14 में से 9 गया, 9 5 14, ये हो जाएगा 85.5%। तो 20,000 का क्या निकालना होगा आपको, 85.5%। ये सब वर्बली कैलकुलेट हो जाता है, यहाँ से जैसे ही कैलकुलेट करोगे तो 85.5 का 2 गुना करना है। तो चलिए 200 मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 2 5 10, 2 5 10, 1 11, 2 8 16, 1 17, तो 171 आएगा, ये बीच में जीरो नहीं आएगा, तो ये सी पार्ट होगा जो आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। तो इसमें वर्बल कैलकुलेशन था सिर्फ।
अब इस क्वेश्चन में क्या दिया है, a shopkeeper sells a badminton racket whose mark price is ₹30 at a discount of 15% and gives a shuttlecock costing ₹1.50 free with each racket. Even then he makes a profit of 20%. His cost price per racket is. एक दुकानदार एक बैडमिंटन रैकेट जिसका अंकित मूल्य 30 रुपीज़ है को 15% छूट के साथ बेचता है और प्रत्येक बैडमिंटन रैकेट पर एक शटल कॉक जिसकी कीमत 1.50 है मुफ्त देता है। इसके बावजूद भी वह 20% का लाभ प्राप्त करता है। प्रत्येक रैकेट का क्रय मूल्य क्या है? देखिए इस तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं जिसमें कोई चीज़ फ्री दी जाती है, तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि ये फ्री एक्चुअली होती नहीं, ये पहले से ही प्राइस जोड़ लेते हैं। तो यहाँ पे है क्या कि मार्क कर रहा है प्राइस, मार्क MRP जो है वो 30 रुपीज़ कर रहा है और बोल रहा है 15% का डिस्काउंट दे रहा है। तो 15% के डिस्काउंट के बाद जो ये वैल्यू होगी वो 30 का क्या हो जाएगा, 85% हो जाएगी। तो 85% पे वो सेल कर रहा है, तो 85% निकालोगे तो इसका कितना हो जाएगा, यहाँ पे 0 कट गया, 3 5 15, 3 8 24, 1 25, 25.5 रुपए इसका क्या हो जाएगा, ये सेलिंग प्राइस हो जाएगी। लेकिन 1.50 रुपए जो ये फ्री दे रहा है इसको इसमें से आपको घटाना पड़ेगा, तब आपको एग्जैक्टली सेलिंग प्राइस मिलेगी। तो 24 रुपीज आ जाएगी जो सेलिंग प्राइस है। और बोला जा रहा है कि इसके बाद भी क्या है, वो प्रॉफिट अर्न कर रहा है 20% का, ये तो वो फ्री दे रहा है, तो जो प्रॉफिट में है वो सीधे सीधे 1.50 तो आप निकाल लो पहले, फिर उसके बाद जो शटल है, जो चीज है आपका, वो 20% के प्रॉफिट पे आ रहा है। तो जो प्रॉफिट होगा ये जो 24 रुपए है वो 120% है किसका, कॉस्ट प्राइस का। कॉस्ट प्राइस का जो है 20% प्रॉफिट होने का मतलब 120% है, कॉस्ट प्राइस का 24, तो आप 100% निकालोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, 20 रुपीज आ जाएगी। तो जो ऑप्शन होगा इसका आपका वो सी पार्ट होगा। चलिए एक क्वेश्चन और देखते हैं। Mahabazar offers 20% discount on bags which have been marked 50% above the cost price. Amarnath pays ₹840 for a bag, then the cost price of the bag is. लागत मूल्य से 40% अधिक अंकित मूल्य पर महाबाजार में थैलों पर 20% छूट दी जाती है। वहां पर अमरनाथ ने थैलों की कीमत 840 अदा की, तो उसे थैले का लागत मूल्य क्या था? अब क्वेश्चन बहुत ही आसान है, इतने टफ टफ क्वेश्चन कर चुके हो। क्या बोला जा रहा है, लागत मूल्य से 50% अधिक अंकित मूल्य पर महाबाजार में थैलों पर 20% की छूट दी जाती है। लागत मूल्य से 50% अधिक है, मतलब अगर हम बोले कि कॉस्ट प्राइस हमारा जो है 100% है, तो जो MRP है वो 150% है। बोला जा रहा है 20% की छूट दी जा रही है, 20% की छूट दी जा रही है, मतलब जो सेलिंग प्राइस है इसका 80% है, तो 15 अट्ठे 120, 120% सेलिंग प्राइस है। अगर 100% CP है तो MRP 150% है, सेलिंग प्राइस जो है 120% है। ये वर्बली कैलकुलेट कर लेते हो। अमरनाथ ने थैले की कीमत 840 रुपए दी, मतलब इसकी वैल्यू कितनी है 806। तो आपको निकालना है थैले का लागत मूल्य। तो लागत मूल्य कैसे निकल जाएगा, 100% निकालना होगा। 100% इसकी कितनी वैल्यू हो जाएगी, 840 बटा 120 गुणे 100, ये हो जाएगा 12 12 12 5 60, 12 6 72, 12 84, 700 रुपीज आ जाएगा। तो फाइनल इसका जो आंसर होगा वो 700 रुपये होगा।